दोस्तों, क्या आप जानते हैं वर्ल्ड का Highest railway bridge कहाँ है? तो आपको जान के खुशी होगी क्योंकि वो इंडिया में है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ जम्मू चेनाब रेल ब्रिज जो रियासी में है। मैं कंप्लीट इसके आपको फैक्ट्स बताऊंगा, टेक्निकल फैक्ट्स हो गए या नॉन टेक्निकल फैक्ट्स, मतलब काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियोस है। आप अगर सिविल इंजीनियर हो तो आपको ज़रूर ये वीडियो देखनी चाहिए, अगर आप नहीं भी हो तो आपके भी काफ़ी काम की वीडियो है। अगर मैं बात करूं इस ब्रिज के बारे में, ये आईफिल टावर के बारे में सब लोगों ने सुना ही होगा। तो आईफिल टावर की हाइट है 324 मीटर, काफ़ी ज़्यादा होती है। लेकिन ये जो ब्रिज है ये 35 मीटर उससे भी ज़्यादा हाई है। तो टोटल हाइट जो इसकी है वो है 359 मीटर, मतलब काफ़ी हाइट पे ये ब्रिज है। तो इसको बनाने में काफ़ी दिक्कत आई होंगी, तो वो सब मैं बातें आज इस वीडियो में करने वाला हूँ। काफ़ी चीज़ें इस वीडियो में मैं आपको क्लियर करने वाला हूँ। एक प्राउड मोमेंट है क्योंकि ये पॉसिबल किस वजह से हुआ है, इंडियन सिविल इंजीनियर्स और आर्किटेक्ट की वजह से ये पॉसिबल हुआ है। क्योंकि एफकॉन कंपनी ने ये कंस्ट्रक्शन करवाई है। 2004 में ये कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुई थी, लेकिन इसमें भी दिक्कतें आने लगी। 2008-9 में काम बंद रहा सेफ्टी इश्यूज़ के कारण, क्योंकि उस एरिया में रियासी में काफ़ी ज़्यादा विंड्स चलती हैं और ये हाइट पे काम था, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ रही थी। तो 2008 और 9 तक ये काम बंद रहा, लेकिन फिर कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुई। अभी रिसेंट आपने सुना होगा जो हमारे पीयूष गोयल जी हैं, उन्होंने न्यूज़ दी कि वो कंस्ट्रक्शन कंप्लीट होने को आ चुकी है विद इन टू ईयर। वो पूरा रोड जो, क्योंकि ये प्रोजेक्ट काफ़ी लंबा प्रोजेक्ट है, U S B R L project, इस प्रोजेक्ट में मैं भी काम कर चुका हूँ। जो टर्मिनल टनल है इसके T two, T fourteen, fifteen आपने सुना ही होगा, उसमें एज ए सिविल इंजीनियर मैंने वर्क किया है। तो मेरे लिए भी एक प्राउड है कि जिस कंस्ट्रक्शन वर्क में मैंने काम किया है वो अभी उसकी कंस्ट्रक्शन जल्दी ही कंप्लीट होने वाली है। तो अगर मैं बात करूँ U S B R L के बारे में, तो 272 किलोमीटर लॉन्ग प्रोजेक्ट था ये, तो इसीलिए इस प्रोजेक्ट को काफ़ी ज़्यादा टाइम लग गया है, मतलब अप्रॉक्स 15 से 20 साल इसको कंप्लीट होने में लग जाएंगे। तो इसके फैक्ट्स आज मैं आपको बताने वाला हूँ। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो फैक्ट है, तो जैसे मैंने स्टार्टिंग में आपको कहा, ये एफकॉन कंपनी ने कंस्ट्रक्शन स्टार्ट की थी और ये ब्रिज की हाइट काफ़ी ज़्यादा है, 359 मीटर हाई हाइट है इसकी। और इस ब्रिज को जो डिज़ाइन किया है वो फिनलैंड और जर्मनी के कंसल्टेंट हैं, उन्होंने अच्छे से इसको डिज़ाइन किया। अभी 10 फैक्ट ऐसे बताने वाला हूं जो आपको काफ़ी रोमांचक भी लगेंगे और काफ़ी अच्छा भी लगेगा जान के कि इंडिया इतनी जल्दी कंस्ट्रक्शन सेक्टर में ग्रो कर चुका है, इतने डेंजरस प्रोजेक्ट वो बनाते जा रहा है। ऐसी वीडियोस हमारे चैनल पे काफ़ी ज़्यादा हैं जो आपको ज़रूर देखनी चाहिए अगर आप सिविल इंजीनियर हो। तो अगर मैं बात करूँ ये आर्च ब्रिज जो है, इसको 1250 करोड़ अप्रॉक्स कॉस्ट लग गई इसको कंप्लीट करने में। और एक बहुत इंपॉर्टेंट और रोमांचक बात यह है कि ये 8 मैग्नीट्यूड का अगर अर्थक्वेक आता है, ये ब्रिज उसको भी काउंटर कर लेगा, उस कंडीशन में भी बेयर कर लेगा। इसको इस हिसाब से डिज़ाइन किया है कि 8 मैग्नीट्यूड तक जो भी अर्थक्वेक आता है उसमें ये खड़ा रहे।
अगली चीज़ इसको क्या किया गया, क्योंकि आपको जम्मू एंड कश्मीर के बारे में पता है, मैं मेरा होम टाउन भी जम्मू एंड कश्मीर है और जो प्रोजेक्ट है U S B R L Udhampur Srinagar Baramulla rail link project, और उधमपुर में मेरा घर है, होम टाउन है। तो मेरे को नॉलेज है उस एरिया का कि वहाँ पे मिलिटेंट गतिविधियाँ काफ़ी ज़्यादा हैं। तो वहाँ को एक दिक्कत क्या रहती है, ब्लास्ट की काफ़ी ज़्यादा दिक्कत रहती है, क्योंकि मिलिटेंट्स की काफ़ी ज़्यादा धमकियाँ आती रहती हैं कि कोई भी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट होती है अच्छी या बड़ी, तो उसमें कॉल्स वगैरह भी आती हैं कि ऐसा ना करिए, हम उड़ा देंगे इसको। तो इसी चक्कर में, इसीलिए इस ब्रिज को हाई इंटेंसिटी ब्लास्ट बियरेबल किया गया, बनाया गया। मतलब डीआरडीओ ने ये चेक किया, डीआरडीओ ने ये पूरा प्रोसेस किया है, क्योंकि इसमें जो यूज़ किया गया है 63 mm की थिक ब्लास्ट शीट एक यूज़ की गई है पूरे ब्रिज, आर्च ब्रिज में, कि अगर हाई इंटेंसिटी का कोई ब्लास्ट भी होता है तो उसको भी ये काउंटर कर ले। और काफ़ी ज़्यादा दिक्कत, जैसे मैंने कहा 2008-9 में एक काम बंद हो गया था। किस कारण बंद हुआ था? वो होता हाई हाई विंड वेलोसिटी की वजह से, काफ़ी ज़्यादा हवा चलती थी। तो लेकिन इस ब्रिज को जो बियर किया गया है, अगर 266 किलोमीटर पर आवर की तेज़ी से भी हवा चलेगी तो ये ब्रिज वैसा का वैसा खड़ा रहेगा। अगली चीज़ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो भी ब्रिज हाइट पे होते हैं, जहाँ लंबी लेंथ के होते हैं, तो उसमें दिक्कत होती है कि ट्रेन को स्लो करना पड़ता है, और क्योंकि वाइब्रेशन काफ़ी ज़्यादा होती है, अगर ट्रेन जितनी ज़्यादा स्पीड होगी उतनी वाइब्रेशंस होगी, उतनी ज़्यादा लोड ट्रांसफ़र होने की दिक्कत रहती है। तो वही चीज़ है, इस जो ट्रैक को, इस ब्रिज को, इस आर्च ब्रिज को इस हिसाब से डिज़ाइन किया है कि 100 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से भी अगर ट्रेन चलती है तब भी वो ब्रिज खड़ा रहेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी, मतलब 100 स्पीड पे वो चल सकती है। अगर हम बात करें टोटल लेंथ कितनी है इसकी, तो 1315 किलोमीटर ये लेंथ है पूरे ब्रिज की, और आर्च की है 400 प्लस, मतलब इतनी इसकी लेंथ होती है हमारी। और अगर हम बात करें इसकी जो डिज़ाइन किया गया है इसको, इसकी लाइफ स्पैन इन्होंने रखी है 120 साल तक ये ब्रिज ऐसा का ऐसा ही खड़ा रहेगा। और एक इसमें काफ़ी अच्छी इंटरेस्टिंग टेक्नोलॉजी यूज़ की गई है। अगर, क्योंकि क्या होता है, ब्रिज काफ़ी ज़्यादा हाइट पे है तो हवा का ज़ोर काफ़ी ज़्यादा रहता है, ये मेन उधर प्रेशर था। तो जब भी अगर 90 से अबव हवा चलने लग पड़ेगी तो अपने आप जो ट्रैक की लाइट्स होती हैं वो अपने आप रेड हो जाएंगी और ट्रेन वहीं की वहीं रोक दी जाएगी, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो सकती है अगर ज़्यादा विंड स्पीड होने लगी और ट्रेन भी चल रही है तो काफ़ी ज़्यादा उसमें दिक्कत हो सकती है। तो इसी हिसाब से इसको डिज़ाइन किया गया है कि अगर 90 से ज़्यादा वहाँ हवा चलने लगी 90 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, तो उसको रोक दिया जाएगा। तो एक काफ़ी अच्छी वीडियो आपको आई होप लगी होगी, क्योंकि इसमें मैंने आपको 10 फैक्ट्स ऐसे बताए जो आपको ज़रूर पता होने चाहिए। तो ऐसी वीडियोस आपको हमारे channel civil engineering Sharma ji channel पे मिलती रहेंगी Civil Engineering के रिलेटेड। बस आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, बेल आइकन दबा लो और पुरानी वीडियोस ज़रूर देखो, काफ़ी इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट वीडियोस है। एज ए Civil Engineer आपको ज़रूर पता होनी चाहिए। Thank you guys.